मौत को मात देकर धनबाद आया चार माह का मासूम आरव परिवार के लोगों के खिल उठे चहरे बरमसिया निवासी अजे कुमार साव के चार माह का पुत्र आरव जो बाइलेरी अट्रेसिया नमग बिमारी से जूज रहा था जिसका इलाज के लिए 25 लाग खर्च होने थे और इसका इलाज चन्ने के ग्लोबल अस्पताल में होना था समाज सेवी अंकित राजगडिया द्वारा जिंदगी मांगे आरव मुहीम सुरू की गई थी अंकित के मुहीम सुरू करने के बाद मुहीम ने रफ्तार पकड़ी और लोगों के सहयोग से 25 लाग जमा हुआ फिर चन्ने के ग्लोबल अस्पताल में आरव की मा रानी देवी ने अपने लीवर का 25 फिस्दी हिस्सा दान किया और आरव की जिंदगी बचाई आज दीन मा के इलाज के पुर्ण होने के बाद आरव अपनी मा के साथ धन बाद आया जहां समाज सिवी अंकित राजगडिया और उनके मित्र चतरभुज कुमार ने आरव और उसकी मा का भावे स्वागत किया स्टेशन पर आरव और उसकी मा को फुलो की माला पहना कर स्वागत किया गया और आरव को तिलक लगा कर आरती उतारी गई इसको तो बिलेरिंट के नाम का बीमारी था इसके करण लिवर ट्रांस्प्लांट करने के लिए बुला गया था तो यहां पर सभी का मदद से मतलब की पैसा एक फटा होगी और हम रोग चिन्ने में इसका लिवर ट्रांस्प्लांट भी करवाएं कितने मैंना चला इसका टेशन लगबद तो तीन मैंना पूरा हो चुका अब इसकी तावित कैसी है अभी ठीक है बहुत अच्छा बहुत ब थेनवाद सकते हैं किता दिल लगा इलाज में पूरा तीन मैं है कि अधर हम रोग यहां से जब चलने के लिए निकलेते हैं और वापस आ रहे हैं तो पुरा इसमें तीन मैं है अब कैसा लग रहा है लाग पूरा अच्छा आ हुँ आप श्ट बच्छा हुआ पक्षा और ये सब कुछ आप सभी के वज़ा से अंकीत बहिया के वज़ा से आप सभी मीडिया वाले के वज़ा से यह सब संभव हो पाया है क्योंकि आप लोग नहीं रहते तो हम लोग सोच मिने करते हैं मैं बहुत खुस हूँ और मैं तुरी धनबाद वासियों को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ जो जिन्दगी मांगे आरव की मुहिम का समर्थन किये है और जिस कारण से आरव का जीवन बच पाया है और इसको दूसरा जिन्दगी मिल पाया हूँ बहुत बहुत धन्यवा क्योंने मुपके? अजय कुमाप्साओ